हेलो दोस्तो जैसे की आप जानते ही है कभी-कभी भारत और नेपल के बिस में लिपुलेक और काला पानी को लेकर जूद की हालाद पैदा हो जाती है और इस समासिया को लेकर अगर कभी भारत और नेपल के बिस में लाराई शुरू हुआ ताब नेपाली सेना के सामने भारतिया सेना ठिक से टिक नहीं पाएगा और क्यों टिक नहीं पाएगा इसी की बारे में बाद में हम एक विडियो में आपको बताऊंगा लेकिन भारतिया बायु सेना को रोकने के शामता नेपाली आर्मी के पास नहीं है और इस EARFORCE के मदाचे भारात नेपाल के उपर भायानाक Arial Strike करने में सक्षम है और ये खात्रे का मुकाबला करने के लिए नेपाल को एक माजबूत बायूसेरा बनाने की सक्थ जरूरत है क्यूकि अगार नेपाल के पास एक माजबूद बायुसेरा होगी तो भारात कभी भी नेपाल के उपर हमला करने का हिम्मात नहीं करेगा इसलिए नेपाल को अपनी सुराक्षा के लिए जल्चे जल्द एक सोटा लेकिन आसार्दार बायुसेरा की स्थापना करना चाहिए और ये लाराको तियारा दुनिया की किसी भी चाउथी पीरी की लाराको तियारा के साथ बारा बारी बे मुकाबैला कारने की साम्तार राकती है इसलिए चिन्दुआरा निर्मिथ ये जेटेंची लाराकुतियारा नेपल की बायो सेना के गाठान के लिए सबसे आच्छा बिकल्प है तो आईए आभाम नजर डालते है चिन्दुआरा निर्मिथ ये जेटेंची लाराकुतियारा की सामता और स्पेसिफिकेशन की पार मैक्सिमाम टेक ओप ओए 21,000 केजी और इस तियारा का पावर प्लान के रूप में उपिया गिया है एक WS-10B टार्बो फैन इंजिन जिसकी मदद छे ये लाडाकू तियारा 1.8 मेग प्रति घंटा की गाती में उनने सक्षाम है साथ ही ये जेटेंसी लाडाकू तियारा इसका गियारा हाट पैंट पार अलाग अलाग तरा की मिसाइल और बामले जाने में सक्षाम है तो नेपाल को इस जेटेंसी फाइटर से खुद का यारफोर्स बनाने के लिए क्या करना चाहिए इस मामले पार आपका राई कामेंट बाक्स में शियार करना ना भूले